Hello students, NK Mittal law class में आपका स्वागत है। मेरा नाम Nidhi Mittal है। आज हम यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे, दहेज प्रतिषेध अधिनियम, Dowry Prohibition Act 1961। सबसे पहले तो यहाँ इस संबंध में क्वेश्चन यह अराइज होता है, Dowry Prohibition Act 1961 का पर्पस क्या रहा है, इस एक्ट को लाने का मेन पर्पस क्या रहा है। डॉरी दहेज को, दहेज लेना और दहेज देना दोनों को मना करा गया है, प्रोहिबिट करा गया है। यह एक्ट कब से इन्फोर्सेबल है, कौन सी तारीख से इन्फोर्सेबल है यह एक्ट? 1 जुलाई 1961 से इन्फोर्सेबल है। यहाँ इस एक्ट के अंतर्गत टोटल कितने सेक्शन बताए गए हैं? टोटल 10 सेक्शन बताए गए हैं। पहला सेक्शन जो है सेक्शन 1, वो क्या बात करता है? Short title, extent and commencement. Short title, act का नाम क्या है? Dowry Prohibition Act 1961। अब प्रेजेंट में यह संपूर्ण भारत कहाँ पर लागू हुई है? यह एक्ट अब संपूर्ण भारत पर लागू माना जाता है। एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो इस संबंध में इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो इस संबंध में एराइज होता है, डॉरी किसे कहते हैं, दहेज किसे कहते हैं? तो सबसे पहले एक एमसीक्यू के रिगार्डिंग एक क्वेश्चन बनता है, दहेज को परिभाषित कहाँ करा गया है? दहेज प्रतिषेध अधिनियम के अंतर्गत वो कौन सी धारा है जो दहेज को परिभाषित करती है? वो धारा 2 के अंतर्गत है जहाँ दहेज को परिभाषित करा गया है। दहेज का मतलब क्या है? <clears throat> कोई भी प्रॉपर्टी या फिर कोई वैल्यूएबल सिक्योरिटी। अब सबसे पहली बात तो ये कि कोई भी प्रॉपर्टी या कोई भी वैल्यूएबल सिक्योरिटी, जनरल स्पीकिंग ये जो वैल्यूएबल सिक्योरिटी है इसका मतलब क्या है? इसका वही मतलब है जो आईपीसी के सेक्शन 30 के अंतर्गत वैल्यूएबल सिक्योरिटी का बताया गया है। तो कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी, कोई भी ऐसी वैल्यूएबल सिक्योरिटी जो कि विवाह के समय पर, जो कि विवाह के समय पर या विवाह के पहले या फिर विवाह के पश्चात किसके द्वारा, किसी एक पार्टी के, विवाह की एक पार्टी के द्वारा विवाह के दूसरे पक्ष को, या फिर और सिंपल समझो किसी एक पार्टी के विवाह के पक्ष के किसी एक माता पिता के द्वारा या किसी जानकार या किसी अन्य व्यक्ति द्वारा दूसरी पार्टी के, दूसरी पार्टी को या किसी अन्य व्यक्ति को विवाह के समय पर, विवाह के पूर्व या विवाह के पश्चात दी जाने वाली ऐसी प्रॉपर्टी या ऐसी वैल्यूएबल सिक्योरिटी जो विवाह के एक पक्ष के द्वारा विवाह के दूसरे पक्ष को, या फिर विवाह, या फिर यूँ कह लो कि विवाह के एक पक्ष के जो माता पिता हैं उनके द्वारा विवाह के दूसरे पक्ष को दी जाती है। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन भी है, लेकिन इस नियम का एक एक्सेप्शन भी है। एक बात याद रखना, यहाँ इस संबंध में दहेज की परिभाषा में किसको इंक्लूड नहीं करा गया है, ये एक क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार एमसीक्यू में। मुस्लिम विधि के अंतर्गत जो मेहर बताई गई है, मेहर, वो यहाँ इस परिभाषा में इंक्लूड नहीं की जाती है। दहेज को कहाँ परिभाषित करा गया है? दहेज को Dowry Prohibition Act के सेक्शन दो के अंतर्गत परिभाषित करा गया है। कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके बारे में पता चलता है कि उसके द्वारा दहेज को लिया गया है, कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके बारे में पता चलता है कि उसके द्वारा दहेज को लिया गया है या दहेज को दिया गया है, या फिर ऐसा व्यक्ति जिसके बारे में पता चलता है कि उसने इस प्रकार के एक्ट को अबेट करा है, तो ऐसे व्यक्ति को पनिश किया जाएगा। कहाँ पनिश किया जाएगा? धारा तीन के अंतर्गत पनिश किया जाएगा। Penalty for give and taking dowry. कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके बारे में पता चलता है कि उसके द्वारा दहेज लिया या दिया गया है या दहेज को लेने या देने के संबंध में अबेट करा गया है, तो ऐसे व्यक्ति को पनिश किया जाएगा। कितना पनिशमेंट होगा ये भी पूछा जाता है, कितना पनिशमेंट इस संबंध में ऐसे व्यक्ति को दिया जाएगा, ऐसे दोषी पाने वाले व्यक्ति को। Not less than five years, पाँच साल का इम्प्रिजनमेंट तो कम से कम होगा ही होगा, प्लस इसी के साथ में जुर्माना भी लगाया जाएगा जो कि shall not be less than fifteen thousand rupees, जो पंद्रह हज़ार रुपये से कम का नहीं होगा। या फिर कितना फाइन हो सकता है, या फिर amount of value of such dowry, जो दहेज दिया गया है, लिया गया है, उसका जो अमाउंट है जो भी उससे ज़्यादा होगा, इस आधार पर उसका जुर्माना होगा। कितना पनिशमेंट होगा ये ध्यान रख लो, इम्प्रिजनमेंट भी होगा और फाइन भी होगा। कितना इम्प्रिजनमेंट होगा? पंद्रह, सॉरी, कितना इम्प्रिजनमेंट होगा? पाँच साल से कम का नहीं होगा। कितना जुर्माना होगा? लेकिन यहाँ इस एक्ट के अंतर्गत सेक्शन तीन में एक बात मेंशन करी गई है, कोर्ट की पावर भी बताई गई है यहाँ इस संबंध में। अगर कोर्ट को लगता है, कितनी सज़ा थी, इम्प्रिजनमेंट कितना था, पाँच साल से कम का नहीं है, पर अगर कोर्ट को लगता है उनके पास इस संबंध में एडिक्वेट और स्पेशल रीज़न है, तो अपने रीज़न को रिकॉर्ड करेंगे और वो यहाँ इस संबंध में जो सज़ा पाँच साल तक की है उससे कम की नहीं है, अगर वो चाहेंगे तो उस सज़ा को वह पाँच साल से कम भी कर सकते होंगे। लेकिन यहाँ इसके लिए उन्हें अपने जो भी इस आधार मान के कर रहे हैं उसे उन्हें इस बात का जो अपने स्पेशल रीज़न है, एडिक्वेट रीज़न है, वो उन्हें यहाँ पर रिकॉर्ड करने पड़ेंगे, तब वो ऐसा इस संबंध में कर सकते हैं। और एक बात याद रखना, दहेज के अंतर्गत बताया गया है इसमें कि जब कोई भी पेजेंट वगैरह, जब कोई भी पेजेंट वगैरह दिया जा रहा है, ब्राइड को दिया जा रहा है कोई पेजेंट, विदाउट डिमांड कोई पेजेंट अगर ब्राइड को दिया जा रहा है उसकी शादी के समय पर, तो सबसे पहली बात तो यह है कि जो भी पेजेंट वगैरह दिया जा रहा है उसकी एक लिस्ट ज़रूर यहाँ पर मेंशन करी जाएगी। एक लिस्ट यहाँ पर जो भी सामान दिया जा रहा है उन सबकी एक लिस्ट ज़रूर बनाई जाएगी इस संबंध में। यही वाली बात यहाँ पर इसमें ब्राइड ग्रूम के ऊपर भी एप्लीकेबल करती है। Provided that such present are enter in a list maintain in, और वो जो लिस्ट होगी वो किसके अकॉर्डिंग होगी, maintain in according with the rules under made under this act. यही वाली बात ब्राइड ग्रूम के ऊपर भी एप्लीकेबल मानी जाएगी। जो प्रेजेंट दिया जा रहा है उसमें एक बात और इस संबंध में ध्यान रखी जाएगी इसमें कि जो प्रेजेंट वगैरह ब्राइड को दिए जा रहे हैं उसके विवाह के समय पर, वो कस्टमरी नेचर के हैं अगर कि हाँ इस प्रकार के दिए ही जाते हैं, प्लस उनकी यह भी देखा जाएगा कि उनकी वैल्यू वगैरह कितनी है। यह भी नोट करा जाएगा कि जो व्यक्ति उनको दे रहा है इस प्रकार के प्रेजेंट वगैरह को, कहीं पता चला वो जो प्रेजेंट दिया गया था उसकी वैल्यू इतनी अधिक थी जितनी कि उस व्यक्ति की फाइनेंशियल स्टेटस भी नहीं था। तो इस बात को भी ध्यान में रखा जाएगा कि जो सामान वगैरह दिया गया है वो कहीं उस व्यक्ति के जिसने दिया है सामान उसकी फाइनेंशियल स्टेटस वगैरह से ज़्यादा का तो नहीं है। इन सब बातों को भी यहाँ पर इसमें ध्यान में रखा जाएगा। केवल ऐसा नहीं है धारा तीन में आपने क्या रीड करा, आपने रीड करा कि जो व्यक्ति दहेज दे रहा है, जो व्यक्ति दहेज ले रहा है, जो अबेट कर रहा है वो पनिशेबल होगा, बल्कि सेक्शन चार और ज़्यादा अच्छी तरह बता देती है इस बात को इस संबंध में, जो व्यक्ति दहेज की मांग भी कर रहा है, जो व्यक्ति दहेज की मांग कर रहा है वो भी पनिश किया जाएगा। Penalty for demanding dowry section four के अंतर्गत बताया गया है। कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके बारे में यह पता चलता है कि उसके द्वारा दहेज की डिमांड की गई है, किससे डिमांड की जाएगी दहेज की, अगर ये पता चलता है इस व्यक्ति के बारे में कि इसने दहेज की डिमांड करी है, जो ब्राइड और जो ब्राइड ग्रूम के पेरेंट्स हैं, किनसे डिमांड करी है। अच्छा एक बात याद रखना, दहेज जो दिया जा रहा है, लिया जा रहा है या उसकी मांग की जा रही है, किसी भी रूप में हो सकता है, डायरेक्टली भी हो सकता है, इनडायरेक्टली भी हो सकता है, ठीक है ना। हाँ, हम क्या बात कर रहे थे, अगर यह पाया जाता है कि कोई भी व्यक्ति जिसके द्वारा डॉरी की डिमांड की जा रही है, किससे डॉरी की डिमांड की जा रही है, जो ब्राइड और जो ब्राइड ग्रूम के पेरेंट्स हैं उनसे, जो उनके रिलेटिव्स हैं या जो उनके गार्जियन हैं उनसे डॉरी की डिमांड की जा रही है, तो ऐसे व्यक्ति को भी डॉरी की जो मांग करते हैं उन्हें भी पनिश किया जाएगा।
कितना पनिश होगा इस संबंध में, कितना इम्प्रिजनमेंट होगा इसमें, जो कि कम नहीं होगा, कम से कम कितना होगा, कम से कम छः महीने का कारावास होगा, जो कि एक्सटेंड हो सकता होगा कितने के लिए, दो साल के लिए एक्सटेंड हो सकता होगा, प्लस प्लस जुर्माना भी लगाया जाएगा जो कि दस हज़ार रुपये तक का हो सकता होगा। लेकिन यहाँ पर भी कोर्ट की एडिशनल पावर बता दी गई है इस संबंध में, कोर्ट के पास ही अधिकारिता है, अगर कोर्ट को सही लगता है उनके पास इस संबंध में एडिक्वेट और स्पेशल रीज़न है, तब कोर्ट को अगर सही लगता है तो जो हमने कहा था कि सज़ा छः महीने से कम की नहीं होगी, कोर्ट को अगर सही लगता है तो वो इस सज़ा को छः महीने से कम की कर सकते हैं, बशर्ते कि अगर उनके पास ऐसा करने के स्पेशल और एडिक्वेट रीज़न है तो वो अपने रीज़न को यहाँ पर रिकॉर्ड करेंगे, मेंशन करेंगे, और तब अगर उनको सही लगता है तो वो सज़ा को छः महीने से कम की भी कर सकते होंगे। धारा चार ए जो है वो बात करती है बैन ऑन एडवर्टाइजमेंट, विज्ञापन पर पाबंदी। किस तरह के विज्ञापन पर पाबंदी की बात कर रही है Dowry Prohibition Act की सेक्शन फोर ए? तो यहाँ पर यह बात कर रही है सेक्शन फोर ए विज्ञापन पर पाबंदी। किस प्रकार के विज्ञापन पर? भाई बहुत सिंपल सी बात है, अगर किसी व्यक्ति ने ऑफर निकाला कि जो भी उसके बेटा या बेटी से शादी करेगा वो उसे इतनी प्रॉपर्टी वगैरह दे देगा, इफ़ एनी पर्सन ऑफर, अगर कोई व्यक्ति क्या कर रहा है, ऑफर बना रहा है कि वो क्या करेगा, वो अपनी प्रॉपर्टी में उसको इतना शेयर दे देगा, वो उसे इतना पैसा दे देगा, अपनी प्रॉपर्टी अपनी बिजनेस में उसे इतना शेयर दे देगा, इस किसके बदले में, जब वो उसके बेटा या बेटी से शादी कर लेगा। जनरल स्पीकिंग यही बताया था अभी आपको हमने। तो इस प्रकार के विज्ञापन पर भी पाबंदी लगाई गई है और ऐसा करने वाले व्यक्ति को कितनी सज़ा दी जा सकती है, कितना कारावास है ऐसा करने वाले व्यक्ति को इस संबंध में, छः महीने तक का तो जेल होगी ही होगी, shall not be less than six month, जो कि पाँच साल तक भी जा सकता होगा, या, या फिर, या फिर उसके ऊपर जुर्माना भी लगाया जा सकता होगा जो कि फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़, पंद्रह हज़ार रुपये तक भी जा सकता होगा। यहाँ पर भी कोर्ट के पास पावर दी गई है, कोर्ट को अगर सही लगता है तो वो इस संबंध में जो कहा गया था कि जो कारावास होगा छः महीने से कम का नहीं होगा, कोर्ट को सही लगता है तो वो यहाँ पर इसे छः महीने से कम अवधि का भी कर सकती हैं। अब एक बात हो रही है कि सपोज करो दो लोगों के बीच में यह एग्रीमेंट हो रहा है, दो लोगों के बीच एग्रीमेंट हो रहा है किस बात को लेकर, दहेज को लेना और देना। दो लोगों के बीच करार हो रहा है दहेज लेने और देने के बारे में, ऐसा करार क्या माना जाएगा, ऐसा करार अपने आप में पूरी तरह से वॉइड माना जाएगा। आप इस एग्रीमेंट को कोर्ट में जाकर इन्फोर्सेबल नहीं करा सकते हैं, ऐसा एग्रीमेंट वॉइड है। कहाँ दे रखा गया है ये, Dowry Prohibition Act के सेक्शन पाँच में बताया गया है। कोई भी ऐसा एग्रीमेंट जो कि दहेज को लेना या दहेज को देने के बारे में है वो वॉइड माना जाता है।
सेक्शन सिक्स की अगर हम बात करें, सेक्शन सिक्स किससे रिलेट करता है? Dowry to be for benefit of wife of her heirs, दहेज का पत्नी और उसके वारिसों के लाभ के लिए दिया जाना। किसके लाभ के लिए बात हो रही है? दहेज के दिए जाने की बात किसके लिए हो रही है? दहेज किसके लिए दिए लाभ की बात हो रही है? पत्नी और उसके वारिसों को। लेकिन रिसीव करा गया है किसके द्वारा? किसी भी अन्य व्यक्ति के द्वारा रिसीव कर लिया गया है। अब इस अन्य व्यक्ति की ड्यूटी क्या बनेगी? अब इस अन्य व्यक्ति की ड्यूटी बनेगी कि यह उस पैसे को, उस प्रॉपर्टी को जो इसने रिसीव करी है, जो उस महिला को मिलनी चाहिए थी, ठीक है, when any dowry is received by any person other than the woman in connection with whose marriage it is given, तो इस व्यक्ति की ड्यूटी क्या बनती है कि वो उस महिला को वो सामान वापस कर दे। कितने टाइम पीरियड में वापस करेगा वो उस सामान को उस महिला को, ये चीज़ भी पूछी जाती है क्वेश्चन में। कितने टाइम पीरियड में वापस करने की ड्यूटी बनती है इस व्यक्ति की। तो अब एक बात समझ लो, अगर यहाँ पर ये पता चलता है कि जो डॉरी रिसीव करी गई थी वो मैरिज शादी से पहले रिसीव करी गई थी, तो शादी होने के तीन महीने के भीतर वापस करेगा। शादी होने के बाद के तीन महीने के भीतर वापस करने की ड्यूटी बनेगी। अगर यह पता चलता है कि जो डॉरी रिसीव करी गई थी वो विवाह के समय पर या विवाह के पश्चात रिसीव करी गई थी, तो ऐसी प्राप्ति के तीन महीने के भीतर वापस करेगा। If a dowry was received at the time, विवाह के समय पर या फिर पश्चात, एट और आफ्टर, तब तीन महीने के भीतर वापस करेगा जिस दिन से रिसीव करी होगी तब से। अब एक क्वेश्चन अराइज ये होता है कि जिस संपत्ति, जिस प्रॉपर्टी को रिगार्ड इसने रिसीव करा था for the benefit of women के लिए, अब यहाँ पर जो वुमेन है अगर वो अठारह साल से कम की है, वो माइनर है, जिस टाइम पर इसने वो प्रॉपर्टी रिसीव करी है उस व्यक्ति ने यहाँ पर उसके बदले उस यहाँ पर, अब क्या होगा? तब वो आदमी, तब वो व्यक्ति कब वापस, तब वो व्यक्ति कब वापस करेगा उस डॉरी को उस महिला के लिए? जब ये महिला यहाँ पर इस संबंध में मेजर हो जाएगी, तब से तीन महीने के भीतर वापस करेगा। If dowry was received when the woman was minor, कब वापस करेगा? जब वो यहाँ पर इस संबंध में अठारह साल की हो जाएगी। अठारह साल से कम है ना अभी तो, वो माइनर है, अठारह साल से कम है, माइनर है, तब जब वो मेजर हो जाएगी मतलब अठारह साल की हो जाएगी, तब से तीन महीने के भीतर वो उसे वापस कर देगा। और जब तक भी वो, जब तक ये ट्रांसफ़र इसका पेंडिंग रहेगा, मतलब सिंपल भाषा में समझो, जब तक भी वो व्यक्ति यहाँ पर उस सामान को रखे हुए है जो कि उसको नहीं मिलना था, मिलना किसको था? उस महिला को मिलना था, तब तक ये माना जाएगा कि उसने वो सामान उस महिला के बिहाफ पर अपने पास में रखा है ट्रस्ट के रूप में।
अब यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज ये होता है, अभी आपने सबसेक्शन वन के अंतर्गत क्या पढ़ा आपने, जब डॉरी रिसीव करी गई है किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा, उस व्यक्ति द्वारा रिसीव नहीं करी गई, उस महिला द्वारा रिसीव नहीं करी गई जिसको मिलनी चाहिए थी, तब यहाँ पर उस व्यक्ति की ड्यूटी बनती है कि जिसने उस प्रॉपर्टी को, डॉरी को रिसीव करा है, वो उस महिला को वापस कर दे। आपने सबसेक्शन वन के अंतर्गत वो टाइम पीरियड जान लिया था, कितने टाइम पीरियड में उसको वापस करना होगा उस सामान को, उस महिला को, चाहे वो सामान उसको, चाहे वो डॉरी उसे कब रिसीव हुई हो, विवाह के समय पर, विवाह के बाद में, या फिर कब कंडीशन बनेगी, अगर वो महिला जो है मेजर नहीं है, माइनर है, तब क्या होगा, तब कब वापस करेगा। सबसेक्शन वन में आपने ये जान लिया था। अब आप यहाँ पर बात ये करेंगे कि अगर वो व्यक्ति जो है जिसको ड्यूटी थी वापस करने की सामान उस महिला को, फेल हो जाता है, वापस ही नहीं करता है सामान महिला को, तब क्या होगा? महिला को सामान वापस ही नहीं करता है तब क्या होगा? अच्छा, इस बात को समझने से पहले भी ना एक बात और समझ लो, जनरल स्पीकिंग है, आगे वैसे आएगी। उसकी यहाँ पे क्या हेडिंग लिख रही है सेक्शन सिक्स के अंतर्गत, dowry to be for benefit of the wife of her heirs. अब where any dowry received by any person, किसी अन्य व्यक्ति द्वारा रिसीव करी गई थी वो प्रॉपर्टी, किसी अन्य व्यक्ति द्वारा वो डॉरी रिसीव करा गया था, जबकि जिस महिला को मिलना चाहिए था उसको नहीं मिला है यहाँ पर इस संबंध में, ठीक है। वो महिला मर जाती है, उसको सामान ही नहीं वापस हो पाता है उसका, तब क्या होगा? तब उस व्यक्ति की क्या ड्यूटी खत्म हो जाएगी? अब क्या यहाँ पर वो उस महिला को उसका सामान वापस नहीं करेगा? उसकी ड्यूटी जो है, महिला मर चुकी है, अब यहाँ पर उसकी ड्यूटी बनेगी उस व्यक्ति की कि वो सामान अब यहाँ पर जो उसके वारिस होंगे उस महिला के, उनको वापस करेगा। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर इस संबंध में अब हम कि अगर यहाँ पर ये पता चलता है कि उस व्यक्ति द्वारा वो सामान उस महिला को वापस नहीं करा गया बताए गए टाइम पीरियड में, उसके वारिसों को वापस नहीं करा गया, अगर वो महिला नहीं रही है तब तब ऐसे में उस व्यक्ति को पनिश किया जाएगा। अब उस व्यक्ति को पनिश किया जाएगा, पनिशमेंट कितना होगा अब यहाँ पर इसका? अब पनिशमेंट कितना होगा, जो कि छः महीने से कम का नहीं होगा, लेकिन उसको दो साल तक के लिए भी आगे किया जा सकता है, या फिर या फिर उसको फाइन भी लगाया जाएगा जो कि not less than five thousand, जो कि पाँच हज़ार से कम का नहीं होगा, लेकिन वो जुर्माना भी दस हज़ार तक जा सकता है, या फिर दोनों से उसको दंडित किया जाएगा, कारावास भी होगा और जुर्माना भी होगा इस संबंध में, ठीक है। अब आप जल्दी समझ जाएंगे इस बात को। वेयर द वुमेन एंड, ये वाली बात ही मैंने अभी आपको बताई थी, जहाँ पर अगर वो वुमेन जो सबसेक्शन वन के अंतर्गत एंटाइटल बताई गई थी उस सामान को लेने के लिए, अगर वो मर जाती है सामान को मिलने से पहले, तब जो उसके लीगल हेयर्स होंगे, जो उसके हेयर्स होंगे, वो एंटाइटल हो जाएंगे यहाँ पर। अब एक क्वेश्चन यहाँ पर इसमें यह भी बताया गया है इस संबंध में कि अगर इस प्रकार की जो महिला है, अगर वो विवाह के सात वर्ष के भीतर मर जाती है, ठीक है, otherwise then due to natural cause. तब इस प्रकार से जो उसकी प्रॉपर्टी वगैरह थी, जो उसकी ये संपत्ति थी इस प्रकार की यहाँ पर ये वाली, वो किसको जाएगी इस संबंध में, तो जो उसके वारिस होंगे, जो उसके बच्चे होंगे उनको जाएगी इस संबंध में। जो भी उसके बच्चे वगैरह होंगे इसमें, अगर उसके बच्चे नहीं होंगे तो फिर जो उसके पेरेंट्स होंगे उनको यहाँ पर यह संपत्ति पे चली जाएगी उसकी यह वाली। If she है children transfer to such children pending such transfer, yes. हाँ, अब यहाँ पर सेक्शन 6 का सब सेक्शन थ्री ए जो है अब क्या बात करता है वो समझना एक तरह से यहाँ पर। यहाँ इसके अंतर्गत इसमें आप कह सकते हैं कोर्ट की पावर को बताया गया है, कोर्ट की एडिशनल पावर को बताया गया है। अभी आपने यहाँ पर यह तो रीड कर लिया, जनरल स्पीकिंग हम बात करें कि अगर वो व्यक्ति जिसकी ड्यूटी बन रही थी उस महिला को उसका सामान, उसकी प्रॉपर्टी वापस करने की, पर अगर वो वापस नहीं करता है, फेल हो जाता है, महिला के जीवित रहते हुए उसे वापस नहीं करता या फिर महिला के मरने के बाद में उसके वारिसों को वापस नहीं करता है, तो उसको पनिश किया जाएगा। कितना पनिशमेंट होगा ये आपने जान लिया। अब हम बात कर रहे हैं इसके अतिरिक्त भी कोर्ट के पास ये पावर दी गई है इस संबंध में कि कोर्ट अगर चाहे तो उस व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति के ऊपर एडिशन में भी पनिशमेंट अप्लाई कर सकता है। कोर्ट अगर चाहे तो कोर्ट ऐसा कर सकता है इस संबंध में। कोर्ट यहाँ पर अब क्या करेगा, कोर्ट की तरफ से ऐसे व्यक्ति को यहाँ इस संबंध में टाइम पीरियड बता दिया जाएगा कि वो एक टाइम पीरियड के भीतर जो है उस महिला को या उसके वारिसों को संपत्ति वगैरह जो भी बन रही है वो वापस कर दे। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति जो है, जो उसे कोर्ट ने डायरेक्शन दी थी, जो कोर्ट की तरफ से उसको टाइम पीरियड वगैरह बताया गया था, उसके अंतर्गत अगर वो व्यक्ति यहाँ इस संबंध में काम नहीं करता है, तब अब क्या होगा यहाँ पर, अब इस सेक्शन को रीड, तब उस व्यक्ति को यहाँ पर पनिश किया जाएगा। और कितना पनिश किया जाएगा, इन एडिशन है, प्लस एडिशन में कोर्ट चाहे तो यह भी कर सकता है कि बताई गई समय अवधि में आपने सामान नहीं वापस करा उस महिला उसके वारिसों को, तो यहाँ पर कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट उसके ऊपर यह पनिश लगा सकता है कि जितना भी जो प्रॉपर्टी उसे वापस करनी थी उस प्रॉपर्टी का जितना भी वैल्यू बैठ रही है उस वैल्यू के बराबर का जुर्माना तुम्हें उस महिला को और उसके बच्चों को देना पड़ेगा। May be recovered from him as if it were a fine, as a fine के रूप में माना जाएगा इसको, उसको पे कर दिया जाएगा उस महिला को और उसके वारिसों को या फिर उसके जो बच्चे बच्चे पेरेंट्स वगैरह होंगे, जैसा भी नियम होगा उनको दे दिया जाएगा वो। अब इसको रीड करो। Where a person convicted under subsection 2 for failure to transfer any property as required by subsection 1 और subsection 3 has not before his conviction under that subsection transfer such property to the woman entitled thereto or as the case may be her heirs, parents or children, the court shall in addition to awarding punishment under that subsection direct by order in writing that such person shall transfer the property to such woman or as the case may be her heir, parents or children within such period as may be prescribed.
In the order and if such person fail to comply with the direction within the period so specified, an amount equal to value of property may be recovered from him as if it were a fine imposed by such court and paid to such woman or as case may be her heirs, parents or children. और एक बात याद रखना, इस धारा की कोई बात भी Dowry Prohibition Act के अंतर्गत सेक्शन तीन और सेक्शन चार बताया गया है उसे प्रभावित करने वाली नहीं मानी जाएगी। कॉग्निजेंस कौन लेगा? इस इस अधिनियम के अंतर्गत जो अपराध बताए गए हैं उनका संज्ञान कौन मजिस्ट्रेट साहब लेंगे? तो उसके बारे में सेक्शन सेवन बात करता है कि कौन से मजिस्ट्रेट साहब होंगे जो इस संबंध में यहाँ पर इस प्रकार के मामलों को कॉग्निजेंस करेंगे। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या जो judicial magistrate of first class होंगे उनके पास ये अधिकारिता दी गई है कि इस अधिनियम के अंतर्गत जो अपराध बताए गए हैं वो उनका संज्ञान लेंगे। पर वो संज्ञान किस प्रकार से लेंगे उसी के बारे में बात करी गई है। या तो उन्हें खुद इस प्रकार, या तो उन्हें किसी प्रकार से स्वयं इस बात की जानकारी हो जाए इस प्रकार के मामले की, या उनके पास में पुलिस रिपोर्ट के आधार पर तथ्य प्राप्त हुए हैं तब, या फिर उनके पास में कंप्लेन दाखिल करवाई गई है तब वो मामले को संज्ञान में लेंगे। यह कंप्लेन किसके द्वारा दाखिल करवाई गई है? यह कंप्लेन यहाँ पर उस एग्रीव्ड पर्सन के द्वारा दाखिल करवाई गई है, उसके पेरेंट्स के द्वारा दाखिल करवाई गई है, या कोई भी अन्य रिलेटिव जो है उससे संबंधित उसके द्वारा दाखिल करवाई गई है, या कोई भी वेलफेयर इंस्टीट्यूशन जो है, वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन जो है उनके द्वारा दाखिल करवाई गई है कंप्लेन। इनके द्वारा कंप्लेन दाखिल करवाई गई है, कब मजिस्ट्रेट साहब इस प्रकार के मामले का संज्ञान लेंगे? या तो स्वयं उन्हें इस प्रकार की जानकारी प्राप्त हो जाए इस प्रकार के मामले की, या पुलिस रिपोर्ट पर आधारित तथ्यों के आधार पर, या फिर उनके पास में कंप्लेन दाखिल करवाई गई है कंप्लेन एग्रीटिव पर्सन द्वारा, उसके पेरेंट्स, अदर रिलेटिव के द्वारा दाखिल करवाई गई है, या किसी भी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दाखिल करवाई गई है। यहाँ पर यह जो वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करें तो इसका मतलब क्या होगा? कोई भी ऐसा वेलफेयर इंस्टीट्यूट, कोई भी सामाजिक वेलफेयर, सामाजिक कल्याण संस्थान, ऐसी सामाजिक कल्याण संस्थान जिसे केंद्र सरकार राज्य सरकार द्वारा इस संबंध में रिकॉग्नाइज करा गया है, उनके द्वारा भी कंप्लेन वगैरह जो है इसमें दाखिल करवाई जा सकती है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन याद रखना, इस एक्ट के अंतर्गत, इस एक्ट के अंतर्गत जो भी अपराध बताए गए हैं वो किस प्रकार के माने जाएंगे? धारा आठ बताती है, धारा आठ का सबसेक्शन दो, वो अपने आप में नॉन बेलेबल और नॉन कंपाउंडेबल माने जाएंगे। कैसे माने जाएंगे? नॉन बेलेबल और नॉन कंपाउंडेबल माने जाएंगे। अब पहला क्वेश्चन एक यह भी अराइज होता है इसमें, बर्डन ऑफ प्रूफ किसके ऊपर होगा?
वही किसी व्यक्ति के ऊपर आरोप लगा है कि उसके द्वारा धारा तीन जो है डॉरी एक्ट की, Dowry Prohibition Act की, उसके द्वारा या फिर धारा चार के अंतर्गत जो है इस एक्ट की, उसके तहत डिमांड करी गई है डॉरी की या फिर डॉरी को लिया और दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर यह बर्डन ऑफ प्रूफ किसके ऊपर होगा, जिसके ऊपर इस प्रकार का अभियोजन करा गया है उस व्यक्ति के ऊपर ही बर्डन ऑफ प्रूफ होगा कि वो ये साबित करे कि उसने इस प्रकार का कोई अपराध नहीं किया है। अब एक क्वेश्चन बनता है यहाँ पर इस संबंध में, Dowry Prohibition ऑफिसर। अब एक क्वेश्चन बनता है इस संबंध में, Dowry Prohibition ऑफिसर के बारे में कहाँ बताया गया है? धारा आठ बी के अंतर्गत बताया गया है। यह एक क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा एमसीक्यू में पूछा जाता है। एक इसमें यह भी पूछा जाता है कि Dowry Prohibition ऑफिसर जो है दहेज प्रतिशत दहेज प्रतिषेध अधिकारी, Dowry Prohibition ऑफिसर, इसकी शक्तियाँ क्या हैं, इसकी पावर क्या है, इसकी ड्यूटी क्या है, इसके रिगार्डिंग भी एक क्वेश्चन बनता है। इसका अपॉइंटमेंट किसके द्वारा किया जाता है, Dowry Prohibition ऑफिसर का अपॉइंटमेंट किसके द्वारा किया जाएगा, राज्य सरकार के द्वारा इसको अपॉइंट किया जाता है। जितने भी वो सही लगते हैं उतने Dowry Prohibition ऑफिसर उनके द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। जो भी एरिया उनके हिसाब से सही लगता है वहाँ पर इनको अपॉइंट किया जाता है। Dowry Prohibition ऑफिसर जो है उसके पावर्स क्या हैं, उसके फंक्शंस क्या हैं, मैंने बात की थी अभी, ये पूछे जाते हैं इसमें। सबसे पहले उसकी पावर और फंक्शन, उसकी ड्यूटी क्या है Dowry Prohibition ऑफिसर की। उसकी ड्यूटी यह बनती है कि Dowry Prohibition Act है ऑफकोर्स, तो उसकी ड्यूटी बनती है यह देखना कि जो ये एक्ट है वो सही तरीके से इसके प्रोविज़न वगैरह को एप्लीकेबल करा जा रहा है कि नहीं करा जा रहा है। उसकी ड्यूटी बनती है दहेज को लेना और दहेज को देने को रोकना, प्रिवेंट करना। उसकी ड्यूटी बनती है कि जिन लोगों पर इस प्रकार का आरोप लगा है दहेज, जिन लोगों के ऊपर यह प्रोसिक्यूशन है कि उन्होंने अपराध करा है इस एक्ट के अंतर्गत, उनके खिलाफ एविडेंस कलेक्ट करना जहाँ तक आवश्यक हो, और कोई भी ऐसी एडिशनल, कोई भी ऐसा अतिरिक्त काम करना जो राज्य सरकार द्वारा उन्हें बताया गया है, वो सभी इन्हें कार्य करने हैं, वो इनकी ड्यूटीज़ के अंतर्गत यहाँ इसमें सम्मिलित माने जाते हैं। स्टेट गवर्नमेंट के पास यहाँ पावर दी गई है कि state government by notification in the official gazette confer such power of a police officer as may be specified in notification on dowry prohibition officer. State government को पावर है कि स्टेट गवर्नमेंट अगर चाहें तो इन Dowry Prohibition ऑफिसर को अगर चाहें सही समझती हैं तो पुलिस ऑफिसर की पावर इनको नोटिफाई कर सकती हैं। Who shall exercise such power subject, और वो कहाँ तक इस प्रकार की पावर का उपयोग करेंगे, who shall exercise such power subject to such limitation and condition. इस प्रकार की पावर मिलने के साथ में ही उनके ऊपर कुछ रेस्ट्रिक्शन, कुछ लिमिटेशन, कुछ कंडीशन वगैरह भी इम्पोज की जा सकती हैं जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा बनाए गए नियमों के तहत उन पर इम्पोज की जाएंगी।
अब यहाँ पर एक एडवाइजरी बोर्ड भी गठित किया जाता है, ये रहा एडवाइजरी बोर्ड भी यहाँ पर इस संबंध में बनाया जाता है। सबसेक्शन फोर बता रहा है इस सेक्शन का, स्टेट गवर्नमेंट को यहाँ ये पावर दी गई है कि वो क्या काम कर सकती हैं कि जिस जगह इनका जूरिडिक्शन है, इनका किनका, इनका डॉरी प्रोहिबिशन ऑफिसर का जिस जगह पर जूरिडिक्शन है वहाँ पर जो भी सोशल वेलफेयर करने वाले वर्कर्स हैं, सोशल वेलफेयर वर्कर्स हैं वहाँ पर, उन उन वर्कर्स में से not more than five, not more than five को वहाँ पर वो ले सकती हैं, जिसमें से कम से कम दो का वुमेन होना, दो का महिला होना इस संबंध में आवश्यक है। उनसे मिलकर एक एडवाइजरी बोर्ड वहाँ पर गठित किया जा सकता है। ये एडवाइजरी बोर्ड क्यों गठित किया जा रहा है वहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा? इसलिए करा जा रहा है ताकि जो डॉरी प्रोहिबिशन ऑफिसर है उसे उसके काम करने में आराम सलाह मिल सके, असिस्ट हो सके, वो आराम से उसकी मतलब हेल्प हो सके थोड़ा सा इस संबंध में। इसलिए वहाँ इस संबंध में सोशल वेलफेयर वर्कर्स को एज अ एडवाइजरी बोर्ड में गठित किया जाता है। कितने आएंगे इस संबंध में बताया जा चुका है। हाँ, बस लास्ट मैंने पहले भी कहा था इसके अंतर्गत इसमें टोटल कितने सेक्शन हैं, इसमें टोटल दस सेक्शन बताए गए हैं। सेक्शन नाइन कहता है कि राज्य केंद्र सरकार को अधिकारिता दी गई है सेक्शन नाइन के अंतर्गत रूल्स बनाने की। वहीं पर सेक्शन टेन के अंतर्गत यह रूल्स बनाने की शक्ति कुछ मामलों में इस संबंध में राज्य सरकार को भी दी गई है। मैं आपको एक बात और बता देना चाहती हूँ, इसके रिलेटेड एमसीक्यू की क्लास एक पहले ही आ चुकी है। Dowry Prohibition Act के अंतर्गत जो आपकी एमसीक्यू की क्लास है वो पहले भी आ चुकी है, आप चाहें तो उस क्लास को आप अटेंड कर सकते हैं। अब आपका ये थ्योरेटिकल में अब आपने समझ लिया इसे अच्छी तरह से, अब आप इसके एमसीक्यू सॉल्व करिएगा तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो फिर इसी के साथ मैं अपनी क्लास यहाँ पर कंप्लीट कर।